Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 2 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं हम उन्हें यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, किस मंत्रालय को स्कॉच गोल्ड अवार्ड मिला है? ऑप्शंस हैं स्वास्थ्य मंत्रालय, कृषि मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय या जनजातीय कार्य मंत्रालय। तो हाल ही में जनजातीय कार्य मंत्रालय को स्कॉच गोल्ड अवार्ड मिला है, तो इसमें ऑप्शन डी सही है। इस अवार्ड को आदिवासियों की सशक्तिकरण परियोजनाओं के लिए दिया गया है। वर्तमान में केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा हैं। इसमें और ऑप्शंस की बात करें तो मानव विकास मंत्री वर्तमान में है रमेश पोखरियाल निशंक, और अभी हाल ही में इस मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय रख दिया गया है। और वर्तमान में हमारे कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर और स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं S N Rajeshwari, Varun Sridhar, N Sivaraman या सचिन अवस्थी। तो अभी हाल ही में एस एन राजेश्वरी को ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड की स्थापना 12 सितंबर 1947 को हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके अध्यक्ष और एमडी दिनेश वघेला हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ली तेंग हुई का निधन हो गया है, ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? ऑप्शंस है मालदीव्स, ताइवान, सिंगापुर या जापान। तो ली तेंग हुई ताइवान के पूर्व राष्ट्रपति थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। ताइवान की बात करें तो ताइवान की राजधानी ताइपे है। ताइवान के प्रेजेंट टाइम में राष्ट्रपति साई इंग वेन हैं और ताइवान की मुद्रा न्यू ताइवान डॉलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा सरकार ने खेल विभाग के उपनिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं गीता फोगाट, बबीता फोगाट, कपिल देव या विजेंद्र सिंह। तो बबीता फोगाट को हरियाणा सरकार ने खेल विभाग में उपनिदेशक के रूप में नियुक्त किया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। बबीता फोगाट ने 2014 का कॉमनवेल्थ गेम्स जो हुए थे इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने तीन राजधानी वाले योजना को मंजूरी दी है? ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र। तो आंध्र प्रदेश ने तीन राज्य राजधानी वाले योजना को मंजूरी दी है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश सही है।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि आंध्र प्रदेश की लेजिस्लेटिव कैपिटल अमरावती रहेगी, एग्जीक्यूटिव कैपिटल विशाखापत्तनम और ज्यूडिशियल कैपिटल कुरनूल रहेगी। वर्तमान में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी हैं और गवर्नर विश्वभूषण हरिश्चंदन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने छठवीं ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की है? ऑप्शंस हैं ब्राज़ील, रूस, भारत या चीन। तो रूस ने छठवीं ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। आपको बता दूं कि 2021 में ब्रिक्स की अध्यक्षता हमारा देश भारत करेगा। ब्रिक्स की स्थापना सन 2006 में हुई थी। इसके पांच सदस्य राष्ट्र हैं, जिसमें ब्राज़ील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है। साउथ अफ्रीका इसमें बाद में जुड़ा, जिसका फॉर्मेशन 2009 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्पेनिश लीग में रिकॉर्ड सातवीं बार गोल्डन बूट अवार्ड किसने जीता है? ऑप्शंस है Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Jordan Henderson या जाओबी ओलोसोनो। तो स्पेनिश लीग, जिसे ला लीगा भी कहते हैं, इसमें लियोनेल मेस्सी ने रिकॉर्ड सातवीं बार गोल्डन बूट अवार्ड जीता है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए लियोनेल मेस्सी सही है। इन्हें ये अवार्ड सबसे ज़्यादा गोल करने के लिए मिला है। लियोनेल मेस्सी अर्जेंटीना से हैं और ये बार्सिलोना फुटबॉल क्लब से खेलते हैं। और स्पेनिश लीग, जिसे ला लीगा कहते हैं, इसके ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आइवरी कोस्टा के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ऑप्शंस हैं हिचेम मचीची, हमीद बाकायको, ओसोका रेपोंडा या लाजर चकवेरा। तो हमीद बाकायको आइवरी कोस्टा के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। हमीद बाकायको आइवरी कोस्ट के रक्षा मंत्री थे। वहाँ के प्रधानमंत्री अमाडू कॉन काउलेबेले का निधन हो गया था, जिसके कारण इन्हें अब प्रधानमंत्री बना दिया गया है। आइवरी कोस्टा, जिसका नाम कोत दीवार है, ये पश्चिमी अफ्रीका का एक देश है। इसकी राजधानी यामोसोक्रो है और आइवरी कोस्टा के वर्तमान में राष्ट्रपति आलासान वातारा हैं। इसमें और ऑप्शंस की बात करें तो हिचेम मचीची हाल ही में ट्यूनीशिया के प्रेसिडेंट बने हैं और ओसुका रेपोंडा गैबोन की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हैं और लाजर चकवेरा मलावी के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में एक सितंबर से धार्मिक स्थल खोलने की घोषणा की है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान या बिहार। तो राजस्थान राज्य ने एक सितंबर से धार्मिक स्थल खोलने की घोषणा की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी राजस्थान सही है। यहाँ पर धार्मिक स्थल खोलने के साथ ही सेफ्टी गाइडलाइंस भी जारी की गई है, जिसमें मास्क और सैनिटाइजर्स कंपलसरी होगा। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की राजधानी जयपुर है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं और गवर्नर कलराज मिश्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने एक मास्क अनेक जिंदगी नामक एक जन जागरूकता अभियान चलाया है? ऑप्शंस हैं केरला, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र। तो अभी हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने एक मास्क अनेक जिंदगी नामक एक जन जागरूकता अभियान चलाया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी मध्य प्रदेश सही है। ये अभियान एक अगस्त से पंद्रह अगस्त तक चलाया जाएगा। और मैंने आपको बताया था कि हाल ही में मध्य प्रदेश की नए गवर्नर बनी हैं श्रीमती आनंदीबेन पटेल। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.